तो हाय दोस्तों, और कैसे हैं आप सब लोग। आज की इस दोस्तों वीडियो में बताऊंगा काफी आसान तरीका, एक टिप्स है जो कि आप घर बैठे उसको कर सकते हैं, कहीं जाना नहीं होगा। वो है कैंसिल करना, टिकट कैंसिल करना, वो भी काउंटर का। जैसे कि क्या होता है, वो लोग online नहीं कर पाते, काउंटर का होता है तो उसको online कैंसिल, जैसे कि क्या होता है 24 घंटे में ट्रेन निकलने वाली होती है, तो क्या होता है अगर वो ट्रेन निकल जाती है तो आपका पैसा रिफंड नहीं मिलता। तो अगर आप तुरंत ही कर देते हैं टिकट कैंसिल जल्दी करके, फिर जाते हैं वहां से पैसा लेते हैं या किसी को भेज देते हैं तो आपको पैसा भी मिल जाता है। तो इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों कि आप घर बैठे mobile से online ticket cancel कैसे कर सकते हैं, वो भी काउंटर का टिकट, क्योंकि online तो online ही कैंसिल होता है, बट काउंटर का कैसे करते हैं, तो इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा दोस्तों। अगर हमारी वीडियो पूरी देखते हैं, वीडियो अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक करना, चैनल बनाए चैनल को जरूर Subscribe करना, अपने भाई को ऐसे प्यार बनाते रहना। बिना टाइम इसके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों उसके लिए क्या करना होगा, उसके लिए आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करना होगा, ठीक है। तो क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना होगा टिकट कैंसिल। तो यहाँ पर टिकट मैं कैंसिल तो कर देता हूँ, टिकट कैंसिल, तो ठीक है, टिकट कैंसिल पे क्लिक किया। टिकट कैंसिल पे करने के बाद मैं यहाँ पर टिकट कैंसिल पे ही सर्च करता हूँ। टिकट कैंसिल पे सर्च करने के बाद फिर यहाँ पर बहुत सारे वेबसाइट आते हैं। यहाँ पर दो वेबसाइट आता है दोस्तों। यहाँ पर आने के बाद बहुत लोग कंफ्यूज भी हो जाते हैं। आपको दोनों देखना ये नहीं कि अब यहाँ आ गए हैं वीडियो स्किप कर देते हैं, नहीं भाई, वीडियो देखना होगा, स्टेप बाय स्टेप समझना होगा। तो यहाँ पर जो पहला वेबसाइट जो पहला वेबसाइट आया है काउंटर टिकट कैंसिलेशन, तो आपको इस पे जाना होगा। इस पे जाने के बाद यहाँ पर देखते हैं ये लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद अब यहाँ आपको समझना होगा क्या करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर सारा प्रोसेस बता दिया गया है आपको, मैं पहले पढ़ के बता देता हूँ तब फिर वहां पर दे दिखाऊंगा। टिकट काउंटर कैंसिलेशन का आखिर डिटेल मतलब स्टेप बाय स्टेप कैसे करते हैं, यहाँ पर रूल रेगुलेशन सब लिखा है। पहले यहाँ पर लिखा है जैसे कि आपका बगल में ऐसा आ रहा है तो यहाँ पर बताऊंगा, enter PNR number train allow captcha, मतलब आपको पीएनआर डालना होगा, नंबर ट्रेन का डालना होगा, उसके बाद कैप्चा भी फिल करना होगा, साथ में तीनों करना होगा। फिर सिलेक्ट बॉक्स और कंफर्म द रीड ओवर है, तो यहाँ पर ये आपको जगह सिलेक्ट, तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, पहले तो कैंसिल करने के लिए आपको यहाँ पर पीएनआर डालना होगा, जो ट्रेन में मतलब टिकट में लिखा होता है, यहाँ पर मिलता है आपको। तो यहाँ पर बताया भी गया है, जि, जिसको नहीं पता होगा, बहुत लोगों को पता भी नहीं होता पीएनआर कहाँ होता है, कैसा होता है। उसके बाद ट्रेन नंबर भी लिखा होगा, आपको ट्रेन नंबर भी दिख जाएगा, यहाँ पर बताया गया है ट्रेन नंबर। उसके बाद कैप्चा मैंने बताया था तीन चीज करना होगा, कैप्चा भी फिल करके। फिर यहाँ पर जो I have read cancellation का है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर साफ साफ लिखा है, उस बॉक्स में क्लिक करना होगा। उसके बाद after click on submit and OTP, मतलब आप जब भी ऐसा करते हैं तो ये मत समझिए भाई कि आपका तुरंत कैंसिल हो गया। आपके जो आपने जब टिकट करते हैं, बुक करते हैं, तो आपसे वो काउंटर वाला नंबर पूछता है, उस पर ओटीपी जाता है, तो यहाँ पर आपके उसी नंबर पे जो रजिस्ट्रेशन नंबर होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी जाने के बाद फिर पीएनआर नंबर वहां पर आएगा, स्क्रीन पे आएगा। उसके बाद यहाँ पर आएगा ticket cancel after Verify detail click on cancel ticket. तो यहाँ पर जैसे टिकट आता है वहां पर आप क्या करते हैं, केवल क्लिक कैंसिल पे क्लिक कर देते हैं। मतलब ऐसे एक ऑप्शन इधर आता है कैंसिल, जैसे यहाँ पर सबमिट और रिसीप्ट का आता है तो यहाँ पर अभी हमारा ऐसा कोई पीएनआर है नहीं जिससे मैं आपको लाइव दिखा सकूं। तो यहाँ पर एक आएगा, उसके बाद आने के बाद आप वहीं पर कैंसिल करते हैं और तुरंत आपका ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। सो दोस्तों I hope हमें वीडियो से आप समझ गए होंगे कि टिकट कैंसिल कैसे कर सकते हैं, वो भी काउंटर का। तो दोस्तों I hope हमें वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों, ऐसे अपने भाई को सपोर्ट बनाए रखना। फिर मिलते हैं दोस्तों एक अच्छी टेक्निकल वीडियो में, तब तक दोस्तों बाय बाय, टाटा।